आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि limit order क्या होता है और market order क्या होता है। चाहे वो कोई भी एक्सचेंज हो, कुकॉइन हो, बाइनेंस हो, OKX हो, बायबिट हो या इनके अलावा कोई भी एक्सचेंज हो, मगर उन सब में limit order और market order हमेशा सेम ही रहता है। तो इस वीडियो में मैं आपको limit order भी लगा के दिखाऊंगा, बाय के लिए भी, सेल के लिए भी, और market order भी लगा के दिखाऊंगा, बाय के लिए भी और सेल के लिए भी, और इन दोनों में फ़र्क क्या होता है। तो चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पे, वहाँ पे हम लगाते हैं limit order और market order. तो मैंने अपने पास OKX exchange की एप्लीकेशन ओपन की है। आपके पास अगर बाइनेंस है तो, तो उसमें भी ये सेम तरीका होगा limit order का। तो यहाँ पे आप किसी भी कॉइन पे आ जाएं, फॉर एग्जांपल मैं कॉइन परचेज करना चाह रहा हूँ OKB, ठीक है, यहाँ पे जो आ रहा है इसको मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे देखें ये सेक्शन आ जाएगा और हमें जाना होगा ट्रेड पे। तो देखें बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो limit order ही सिलेक्टेड है। अगर limit order सिलेक्टेड नहीं है तो यहाँ पे आप टच करके limit order पे आ जाएं। तो जैसे ही मैंने limit order सिलेक्ट किया, अब limit order जो है वो बाय के लिए भी यूज़ हो सकता है और सेल के लिए भी यूज़ हो सकता है। तो सबसे पहले मैं आपको बाय के लिए बताता हूँ कि बाय के लिए limit order कैसे इस्तेमाल होगा। limit order का मकसद सिंपली ये होता है कि आप कौन सी प्राइस पे ये बाय करना चाह रहे हैं। अगर मैं बाय के सेक्शन पे हूँ तो यानी कि बाय की बात हो रही है। अब यहाँ पे आपको वो प्राइस लगानी होगी जिस प्राइस पे आप ये कॉइन बाय करना चाह रहे हैं। जैसे कि अभी इस कॉइन की प्राइस है 43.42 और मैं चाह रहा हूँ कि जब ये कॉइन थोड़ा डाउन हो जाए, जैसे कि चालीस डॉलर पे हो जाए, तो फिर मैं इस कॉइन को बाय करूँ। समझ गए आप कितना सिंपल है। या 35 पे आ जाए, अगर मार्केट में अचानक डंप आता है, यही कॉइन 35 पे आ जाए तो मुझे कुछ करना नहीं पड़े, खुद ब खुद ये ऑर्डर लग जाए और बाय हो जाए OKB coin. बस सिर्फ यहाँ पे बाय का ये मतलब है। और नीचे देखें कितने OKB आपको चाहिए, तो यहाँ पे देखें आपके पास जितने USDT होंगे उसके हिसाब से यहाँ पे आप लिमिट सेट कर सकते हैं। 25% का हो, 50%, 100%, या फॉर एग्जांपल मैं 100 USDT का OKB coin purchase हो जाए तो आपका limit order लग जाएगा। उसके बाद जब भी ये कॉइन 35 डॉलर पे आएगा, आपका कॉइन ये खुद ब खुद परचेज हो जाएगा। तो बाय के लिए तो मुझे उम्मीद है आप समझ गए होंगे कि limit order को कैसे इस्तेमाल करना है। अब अगर सेल पे आते हैं, सेल के लिए भी limit order कुछ इसी तरह ही काम करता है। फॉर एग्जांपल मेरे पास ये कॉइन पड़ा हुआ है, ठीक है। अब देखिए मेरे पास कितना पड़ा हुआ है, ये 62 डॉलर का मेरे पास ये कॉइन पड़ा हुआ है। अब मैं चाह रहा हूँ जैसे ही ये कॉइन थोड़ा इंक्रीज हो, इस कॉइन की प्राइस इंक्रीज हो, तो ये खुद ब खुद सेल हो जाए, मुझे खुद जाके इसको सेल नहीं करना पड़े, क्योंकि हर वक्त तो मैं मोबाइल की एप्लीकेशन ओपन करके नहीं रख सकता। ये कॉइन 45 डॉलर पे आएगा तो ये खुद ब खुद यहाँ पे सेल हो जाएगा। ये देखें अब यहाँ पे एक ऑर्डर लग गया मेरा, ऑर्डर प्राइस है 45, 45 डॉलर पे जैसे ही आएगा तो मेरा ऑर्डर खुद ब खुद लग जाएगा। इसको मैं कैंसिल करता हूँ।
सेम उसी तरह अगर मैं यहाँ पे लगाता हूँ कि पचास डॉलर जैसी इस कॉइन की प्राइस हो जाए तो ये सेल हो जाए। यहाँ पे ये भी आपको दिखा रहा है कि आपके जो बनेंगे 72 यूएसडीटी बनेंगे। जैसे ही फिफ्टी डॉलर पे आएगा तो आपके 72 यूएसडीटी हो जाएंगे और आपके अकाउंट में आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको ये तो समझ आ गया कि आप सेल के लिए कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं लिमिट को। अगर आप चाह रहे हैं कि अचानक से ये कॉइन डाउन हो जाए और आपका कॉइन फिर भी खुद ब खुद सेल हो जाए, तो इसके लिए हम यूज़ करते हैं टी पी एस एल। के बारे में मैं पूरा डिटेल में ऑलरेडी बता चुका हूँ, आपको वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। अब यहाँ पे आ जाते हैं market order पे। अब ये market order क्या होता है? market order सिंपली ये होता है कि जो प्राइस कॉइन की चल रही होगी, जैसे अभी ये चल रही है प्राइस 43.43, मैं अगर यहाँ पे सेल करना चाहता हूँ 100%, तो जैसे ही मैं सेल के बटन पे प्रेस करूँगा उसी टाइम ये कॉइन सेल हो जाएगा। सेम उसी तरह बाय के लिए यहाँ पे मार्केट ऑर्डर और सिलेक्टेड है, यहाँ पे मुझे डालने होंगे यूएसडीटी कितने डॉलर का ये कॉइन मैं परचेस करना चाह रहा हूँ, उसी टाइम ये कॉइन परचेज हो जाएगा। तो उम्मीद है कि आप यहाँ पे समझ गए होंगे कि limit order क्यों इस्तेमाल किया जाता है बाय के लिए, सेल के लिए, और market order क्या होता है। तो अगली वीडियोस में आपको बाकी ये जितने भी फीचर्स हैं इनके बारे में बताता रहूँगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।